सारी लाइब्रेरी बंद करो, सारे बच्चे को बाहर निकालो। ये सिंडिकेट है, कॉकटेल कॉकटेल बना हुआ है। लैंडलॉर्ड, कोचिंग इंस्टीट्यूट के मालिक, दिल्ली पुलिस, दिल्ली गवर्नमेंट और दुखद बात भाई साहब ये है, जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि, ये जनप्रतिनिधि नहीं है, धन प्रतिनिधि है, धन प्रतिनिधि।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। अभी हम दिल्ली के मुखर्जी नगर के उस इलाके में हैं जहां पर गुरुवार को एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में आग लगी थी और कई छात्रों के घायल होने की खबर थी। आज उस घटना के विरोध में यहाँ पर कई छात्रों ने अपना प्रदर्शन बुलाया था ताकि वो इस मामले में एक निष्पक्ष जांच की उम्मीद कर सके। जब हमने यहाँ पे छात्रों से बात की तो उन्होंने कहा कि ये मामला सीधे-सीधे उच्च स्तर पर करप्शन का है, जहाँ पर एमसीडी, दिल्ली पुलिस और दिल्ली फायर डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी तय होनी चाहिए। यहाँ पर आए कुछ छात्रों से हमने बात की है, सुनिए उन्हें।
सर, जो बिल्डिंग है, पहले जो गाइडलाइंस हैं उसको फॉलो नहीं किए गए हैं। अब वो जहाँ घटना हुई है उसकी बिल्डिंग भी देख बहुत जर्जर है और इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट बिना एनओसी के ये लोग जो है चला रहे हैं। चाहे यहाँ भी देखिए वर्धमान में जर्जर बिल्डिंग हो गई है, एक दृष्टि संस्थान है वो बेसमेंट में चला रही है, वो इतनी जर्जर है। अब मान लीजिए हल्का से अर्थक्वेक आ जाए, कुछ थोड़ा सा भी फाइव रिएक्टर पर ही आ जाए, दब के सभी स्टूडेंट मर जाएंगे। ये जो है मानवकृत लापरवाही है और इसकी वजह से घटना हुई है। इसमें एमसीडी और जो है जो इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट की लापरवाही, कोचिंग संस्थान गाइडलाइन नहीं पालन की, उन सब को रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है।
आज का प्रोटेस्ट इसलिए था कि घटना के बाद जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, जो प्रिंट मीडिया में जो चीज़ें दिखाई जा रही हैं और जो चीज़ दिखाई जानी चाहिए थी, जो चीज़ दिखानी जा, जानी चाहिए थी वो चीज़ नहीं दिखाया जा रहा है, वो चीज़ नहीं लिखा जा रहा है। मेरा कहना है इतनी बड़ी घटना हुई और इस घटना से आधिकारिक तौर पे इकसठ लोग इंजर्ड हुए हैं, जिनमें दो लोग जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। तो प्रशासन को पहले, खास करके दिल्ली सरकार को या केंद्र सरकार को, इसकी जांच के लिए एसआईटी का गठन करना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, इतनी बड़ी घटना कैसे घट गई? तो कहीं ना कहीं किसी की लापरवाही रही होगी। ये आपदा है तो आपदा दो तरह के होते हैं, मानव निर्मित और प्राकृतिक।
ये जो आपदा थी ये बिल्कुल मानव निर्मित थी और मानव निर्मित आपदा लापरवाही से होती है और लापरवाही भी दो तरीके की होती है, एक जाने अनजाने में और एक जानबूझकर। तो ये जो लापरवाही है ये जानबूझकर की गई लापरवाही है और इस लापरवाही के लिए जो लोग जिम्मेदार हैं उनके ऊपर एफआईआर लॉज होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, प्रथम दृष्टया कोचिंग ऑनर के मालिक, दूसरा लैंडलॉर्ड, तीसरा एमसीडी प्रशासन और चौथा इन सबको संरक्षक देने वाली दिल्ली पुलिस और साथ ही साथ दिल्ली गवर्नमेंट। दिल्ली गवर्नमेंट ने कभी ये जानने की कोशिश नहीं की है, कभी नहीं करी कि इतने सारे हजारों हजार बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, बच्चों के पढ़ने की व्यवस्था क्या है, क्लासरूम कैसा है, हेल्दी है, आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए क्या कोचिंग इंस्टीट्यूट के पास, लैंड लॉर्ड के पास कोई मैकेनिज्म है?
आपातकाल के लिए कुछ
ये जानने की कभी कोशिश नहीं की। कौन इसकी लायबिलिटी लेगा? दिल्ली सरकार। दिल्ली सरकार कभी आई?
अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है।
दिल्ली हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है। इसके पहले कोटा में घटना हुई थी, सूरत में घटना हुई थी। इन दोनों घटनाओं के बाद सरकार ने गाइडलाइन और एडवाइजरी जारी की थी। ये सिंडिकेट है, कॉकटेल कॉकटेल बना हुआ है। लैंडलॉर्ड, कोचिंग इंस्टीट्यूट के मालिक, दिल्ली पुलिस, दिल्ली गवर्नमेंट और दुखद बात भाई साहब ये है, जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि, ये जनप्रतिनिधि नहीं है, धन प्रतिनिधि है, धन प्रतिनिधि।
कभी सोचा था कि इस तरीके की स्थिति
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सब घटनाएं हम लोग सोचे नहीं थे। और लेकिन यहाँ की जो बिल्डिंगें देख के अब तो थोड़ा डर लग रहा है। यहाँ क्लासेज चलने नहीं चाहिए, यहाँ से शिफ्ट कहीं दूसरी जगह करनी चाहिए, क्योंकि हर जगह पचास साठ की बनी है, उन्नीस सौ साठ की पचास की बिल्डिंग है, सब जर्जर हो गई हैं। यदि मानक इनका देखा जाए सब खंडहर है अंदर। जिन्ना सीढ़ियों पे जो है एकदम रास्ते नहीं दिखते हैं, इतनी पतली पतली सकरी सकरी सीढ़ी आप एक बार देखिएगा अंदर घुस के कोचिंगों में बहुत स्थिति खराब है। आपातकाल के लिए तो कोई व्यवस्था नहीं है।
कोई नहीं।
बच्चे इस छत से बिल्डिंग से कूदे हैं, देखिए वहाँ से।
जिस कमरा जिसमें क्लास चल रही थी उसमें घटना होने के बाद एक दो घंटे बाद सभी छात्रों को पता है क्लास लाइव भी रहती है, ऑफलाइन भी चलती है, उसमें उससे कैमरा चेयर सारा कुछ गायब है, कैमरा तक गायब है उस, उस रूम से। आखिर कहाँ गए ये सब? और सारे एमसीडी वाले, बिल्डर्स, ब्रोकर्स सारे मिले हुए हैं। जहाँ रेंट होनी चाहिए तीन हज़ार, चार हज़ार, दस दस हज़ार रुपये रेंट वसूला जा रहा है छात्रों से, इलीगल तरीकों से। और मकान मालिक ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं मकान मालिक जो मैं रूम नहीं दे सकता, ब्रोकर के थ्रू लिया जाता है।
दो महीने में रूम भी खाली करा जा रहा है, फिर उठे उठाया जा रहा है।
ये सारा है पूरा, ये राजनीतिक मुद्दा अब बन गया है और राजनीतिक आदमी इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, politics हो गया, हो रहा है यहाँ बहुत ज़्यादा।
केस बनना चाहिए एमसीडी कमिश्नर के खिलाफ, केस बनना चाहिए पुलिस प्रशासन के खिलाफ, केस बनना चाहिए ये फायर ब्रिगेड के खिलाफ, केस बनना चाहिए ये इसके खिलाफ जो प्रॉपर्टी डीलर के खिलाफ, जिसके बिल्डिंग में चल रहा है उसके अगेंस्ट केस बननी चाहिए। लेकिन आपने केस किसके पर केस आप सोच अभी नोटिस किए हैं, ये कोचिंग जिस जिस कोचिंग में यह हादसा हुआ है, नाम है उसका संस्कृति। आ, उसका आप कहीं भी नाम सुने कि किस कोचिंग में आग लगी है? नहीं सुने हैं, नहीं सुनेंगे, ठीक है। क्यों नहीं सुन रहे हैं आप? पहला मांग, ये देखिए आप डिमांड सुनिए क्या क्या है। पहला मांग ये होनी चाहिए कि इस इस इंसिडेंट की, इस एस I T नहीं, एस I T भी नहीं है, अब हाईकोर्ट के सिटिंग जज इसकी इंक्वायरी कर ले, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप इंक्वायरी कर लीजिए, अगर आपको लगे कि ये सही है तो, तो भी सही है, नहीं है तो जो इसके अगेंस्ट है उसके ऊपर आप ऑलरेडी सो मोटो चार्ज लगाइए, उसके ऊपर एकदम गैर हत्या का मामला बनता है ये 307 और 308 बनता है। लेकिन आप किस जुर्म में उसके लिए हैं पता है? 326, 327, 120 बी और 32 में लिए हैं। इसका मतलब क्या हुआ? ये कोई धारा है? कोई धारा है? फर्स्ट हियरिंग नहीं टिकेगा है, मैंने ये तीस हजारी में, तीस हजारी में नहीं टिकेगा ये फर्स्ट, फर्स्ट हियरिंग में। दूसरी मांग ये है कि जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट है वो एक जगह बैठे यहाँ आकर के और वो ये बात करे कि आखिर ये जो ये जो लिपापोती चल रही है भविष्य में, भविष्य में, में कल अगर नेहरू विहार वर्धमान मॉल में आग लग जाए ना, नेहरू विहार की बात बता रहा हूँ जिसको विकास देव की सर चला रहे हैं ना, उसमें अगर आग लग जाए तो वहाँ बचने की संभावना नहीं के बारे में एक एक बैच में दो दो हज़ार बच्चे, अठारह सौ बच्चे, हज़ार हज़ार बच्चे पढ़ते हैं, उसका क्या?
सौ बच्चों का बैठने का जो जगह होता है वहाँ पे तीन तीन सौ बच्चे, चार चार सौ बच्चे बैठा के, और जब वही मैं पहले भी कह रखा हूँ कि कोई भी सुविधा की बात आती है, कुछ भी करने की बात आती है, उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता है और बस भेड़ बकरी के जैसे ऐसे बच्चों को लाते जाते हैं, पढ़ाते जाते हैं और फिर हमें ऐसे ऐसे ट्रेजेडी बार बार देखने को मिलते हैं।
सकरी गलियाँ हैं, देख लीजिए आप कितना, आप खुद देख लीजिए, आकर देख लीजिए, स्लम है, बस्ती टाइप है, न कोई अच्छा जो है उस तरह से सुविधाएं हैं। आप खिड़की या देख लीजिए कुछ नहीं है, ऑक्सीजन तो चाहिए, और इस सभी सारी सुविधाएं कुछ नहीं है, फिर भी हाई रेंट है। ये यहाँ हमें पच्चीस गज में आठ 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 हज़ार का, नौ नौ हज़ार का है। इसलिए गिरोह है जो, जो कि ये पॉश एरिया में भी नहीं आता। आप देखिए द्वा जो है द्वा जो उधर है द्वारका सेक्टर में, वहाँ पाँच हज़ार में बहुत अच्छी फैकल्टी वाली रूम मिल जाती है। एक गिरोह ही है। और स्टूडेंट चूँकि नियर में कोचिंग है, इसकी सुविधाओं के वजह से ले लेते हैं, मजबूरी में है, एक सपने लेकर आते हैं, जो सोचते हैं हम इस साल भर में हो जाएगा, पहले पहले देते हैं, उसके बाद बाद में उनको और प्रॉब्लम होती है। तो ये सब इकोनॉमिकल जो है एक्सप्लॉयटेशन व्यापक स्तर पे है, ये गिरोह ही है।